हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करती हूँ आप सबका आपकी अपने यूट्यूब चैनल एक चाणक्य विद्यापीठ पे। मैं हूँ आपकी भावना मैम और आज जो आपको करवाऊंगी, आज हमारी इंग्लिश वोकेबलरी की नेक्स्ट सीरीज़ शुरू हो जाएगी, यानी कि इंग्लिश जहाँ से पहले ख़त्म करी थी उसी के जस्ट आगे से हमारी इंग्लिश शुरू होगी। तो शुरुआत करें, रेडी है साथ? रेडी पक्का? चलो, तो हमने कुछ एक वर्ड्स पढ़े थे जिसमें से लास्ट वर्ड हमने जो वर्ड पढ़ा था ये एक फ्रेंच वर्ड है, सॉरी ये एक फ्रेंच वर्ड है, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होती है? ज्वा डी, ज्वा डी विवा, ज्वा डी विवा, ठीक है, सॉरी ज्वा डी वीवर, वीवर, ज्वा डी वीवर। इसका मतलब क्या होता है? जॉय ऑफ लाइफ। जो लाइफ मतलब बोलते हैं ना ज़िंदगी बड़े मस्त मज़े में कट रही है और भी क्या हाल चाल है, तो बड़े मस्त ऐशो आराम से चल रही है ज़िंदगी, है ना। तो इस तरीके से हम जब लैंग्वेज टोन बोलते हैं ना, और भी और भाई क्या हाल चाल है, और वो रिप्लाई क्या आता है, बस काचे हैं, कट रहे हैं हमारे बड़े मज़े, तू बता तू अपना क्या है, रो धो रहा होगा अच्छे से, है ना। सो, जब हम बोलते हैं कि लाइफ बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही है, ज़िंदगी मस्त चल रही है, सो एक जॉय ऑफ लाइफ बोलते हैं ना, ज़िंदगी की खुशी, ठीक है। तो हमारी जब ज़िंदगी में ऐसी चल रही होती है तो फ्रेंच में इस तरीके से बोला जाता है ज्वा डी वर, कभी कभार आ जाता है ज्वा डी वर, ठीक है। अगला ये फ्रेंच है, ठीक है, फ्रांस में इस तरीके से बोलते हैं बोन विवान, बोनी सॉरी बैन विवान। बैन विवान का मतलब क्या है? ये टी नहीं है, ये विवान है, ठीक है। बैन विवान का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है कि एक ऐसी ज़िंदगी जीना जो जिसे हम बोलते हैं लेविश लाइफ जी रहा है, मतलब कोई ऐसा पर्टिकुलर इंसान जो कि ऐसी ज़िंदगी जी रहा है जो बहुत ही लेविश है। लेविश मतलब अमीरों वाली ज़िंदगी। जैसे अमीर कौन है हमारे यहाँ पे? टाटा, बिरला, ये सब लोग अमीर हैं, है ना, अंबानी वगैरह ये सब लोग अमीर है। पर इसमें ना एक स्पेसिफिक चीज़ क्या आ जाती है, लेविश लाइफ मतलब अमीरी वाली ज़िंदगी, एकदम पैसे उड़ाने वाली। हम ये पैसे इसके अंदर कहाँ उड़ाएंगे? ये पैसे लगाएंगे हम फूड पे और खाने पीने के, फूड एंड बीवरेज आइटम, बीवरेज मतलब खाने पीने वाली चीज़ें पे पीना, ठीक है। तो जहाँ पे हम खाना पीना इन सब चीज़ों की बात करते हैं ना, तो वो एक अगर ऐसा इंसान जो ऐसी लाइफ ज़िंदगी जी रहा है, लेविश लाइफ, तो उसे क्या बोलते हैं फ्रेंच में? बैन विवान, ठीक है। एक बोलते हैं ना हम जुग जुग जियो, ज़िंदगी सौ सौ साल जियो, खुद भी सर खाओ, खुद भी खाते रहो और दूसरों भी सर खाते रहो, है ना। बोलते ना भगवान करे तेरे को लंबी उम्र है। सो ये स्पेन स्पेनिश वर्ड है, ठीक है, जिसका मतलब है, इसका है विवा ला विवा, विवा ला विवा। इसका क्या मतलब है कि जुग जुग जियो, लॉन्ग लीव, तुम भगवान करे तुम हजारों साल जियो, ठीक है। अब ये समझ में नहीं आता ये हजारों साल जियो का मतलब क्या है कि आप हमें दुआएं दे रही हो या फिर बद्दुआ दे रहे हो कि हजारों हजारों साल हैं, इतना बूढ़ा हो गया मैं क्या करूँगा, ठीक है, बेकार काम। अब देखो वीवी सेप्चर होता है, वीवी मतलब अभी तक हम यही पढ़ रहे थे ना, वीव का मतलब ज़िंदगी है ना। वीवी सेप्चर का मतलब होता है कि एक ज़िंदा इंसान को गाड़ देना, इसको वीवी सेप्चर का कहते हैं। जब हम किसी ज़िंदा इंसान को गाड़ देते, ज़मीन के अंदर गाड़ देते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? वीवी सेप्चर। तो ज़िंदा इंसान को ज़मीन में दबा देना या गाड़ देना, ठीक है। अगला विवेरियम। विवेरियम क्या होता है? विवेरियम विवा से बना है, यानी कि लाइफ से बना है, वीव से। सो विवेरियम कहाँ से निकला है? ये है वर्ड उन चीज़ों के लिए हम इसका, ये विवेरियम एक तरह से ग्लास का बक्सा सा टाइप में होता है जहाँ पे हम जानवरों को रखते हैं। ऐसे मूवीज़ में दिखाते हैं ना कि हम सांप को या कुछ ऐसे जहरीली से ऐसे वो पशु होते हैं, मतलब एनिमल्स होते हैं जिनको हम एक बड़े से कांच के बक्से में रखते हैं, है ना, उस पर स्टडी करने के लिए साइंटिस्ट रखते हैं स्टडी करने के लिए, या फिर कहीं पे म्यूज़ियम वगैरह होते हैं, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, एग्जीबिशंस होते हैं ताकि लोग फ़ोटो वगैरह ले सके, देख सके, तो उसको हम क्या बोलते हैं? विवेरियम, ठीक है। इस उस बक्से को बोलते हैं जिसके अंदर ये सब चीज़ें रखी जाती है, उसको कांच का बॉक्स मतलब ग्लास बॉक्स जिसमें हम एनिमल्स को रखते हैं किस लिए? स्टडी करने के लिए। यूजली ये स्टडी करने के लिए ही होता है ताकि साइंटिस्ट उनके ऊपर स्टडी कर सके आसानी से, ठीक है, ये इनका बिहेवियर कैसा है, कैसा काम करते हैं वगैरह। वीटास्कोप, वीटास्कोप क्या होता है? पुराने ज़माने में ऐसा होता था ना, सॉरी, पुराने ज़माने में ऐसा होता था ना कि आ, कुछ बड़ा सा ही हमारे पास जो प्रोजेक्टर होता है, बड़ा सा एक कुछ बना हुआ होता था जिसमें से प्रोजेक्टर में से वो निकल रही होती थी रील सी टाइप के, कि भी हमें फ़ोटोज़ दिखाई देती थी। बड़ा सा होता था जिसमें वीडियो कैमरा सा टाइप का लगता था और वहाँ से वो प्रोजेक्टर निकलता था और हमें दिखाई देता था। पुराने ज़माने में ऐसा यूज़ करते थे, उसे वीटोस्कोप कहते हैं। हाँ, पर्दे टाइप में, मतलब पर्दे पर्दे के ऊपर जो दिखाई देता है वो जो प्रोजेक्टर होता है, वो जो डब्बा है जिसके अंदर से वो सब रेज वगैरह निकल रही है, उसको वीटोस्कोप बोलते हैं, ठीक है। ये पिक्चर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, पिक्चर देखने के लिए। ये समझ में आ गया वीटोस्कोप, सारी चीज़ें, ठीक है। अगला जो हमारा रूट वर्ड है वो है डेम या डेमो, जिसका मीनिंग होता है पीपल, लोग, ठीक है। डेम या डेमो, पीपल। डेमोक्रेसी का मतलब लोकतंत्र। कैसे निकला? डेमो का मतलब पीपल, क्रेसी मतलब जस्ट पहले करवाया, शासन करना, रूल करना, टू रूल, तो रूल बाय पीपल यानी कि लोगों का शासन, rule by people, rule by the people, of the people, for the people, ये डेमोक्रेसी में से निकला है, ठीक है। डेमोग्राफी क्या होता है? डेमोग्राफी होता है कि हमारे पूरे लगभग बहुत बड़े एरिया के अंदर, ठीक है, हमारी डेमोग्राफी कैसी है। डेमोग्राफी मतलब लोग किस तरह की ज़िंदगी जी रहे हैं, ठीक है, अलग अलग टाइप की जो ज़िंदगी जीते हैं एक बड़े से एरिया के अंदर लोगों का रहन सहन, ठीक है, उसको डेमोग्राफी बोलते हैं। बहुत बड़े एरिया पे हम जब स्टडी करते हैं ना, उसको डेमोग्राफी करते हैं, ठीक है। The study of people in In a big area, मतलब हम बोलते हैं ना जैसे इंडिया की डेमोग्राफी, सो मतलब क्या बात कर रहे हैं, यहाँ के लोग, यहाँ के लोगों का व्यवहार, चाल चलन, कल्चर, सबका अलग अलग चीज़ों की उस चीज़ को स्टडी करने को डेमोग्राफी कहा जाता है, ठीक है। Study of people at the different locations, ठीक है। डेमोफाइल, डेमो किससे वर्ड निकला है? डेमो का मतलब पीपल, फाइल का मतलब क्या होता है? ज्योग्राफी में करवाया था मैंने, फाइल का मतलब पसंद करना, नहीं नहीं करवाया, सॉरी सॉरी नहीं करवाया। फाइल का मतलब होता है टू लव, ठीक है। फिलिया करवाया था, फोब करवाया था, सॉरी फोब करवाया था ना, फोब करवाया था। फोब का मतलब टू हेट करना, फोब का मतलब टू हेट, यानी कि अगर डेमो का मतलब पीपल है और फाइल का मतलब लव है, यानी कि लोगों को लोगों से प्यार करना, यानी कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको अलग-अलग लोगों से मिलना जुलना, बातचीत करना उनसे पसंद है, तो उसको क्या बोलते हैं, उस टाइप के लोगों को डेमोफाइल। ये एक एडजेक्टिव है, ठीक है। उस टाइप के लोगों को हम क्या बोलेंगे, डेमोफाइल। ये एडजेक्टिव है और ये पीपल हु लव्स पीपल, ठीक है, पर्सन हु लव्स पीपल, ठीक है। अलग अलग लोगों से मिलना जुलना, बातचीत करना, ये मतलब है इसका। डेमोफीलिया क्या हो जाएगा, इसी का ही नाउन बना है, ठीक है। डेमोफीलिया मतलब एक क्वालिटी है कि उसके अंदर उसे लो-, अलग-अलग लोगों से मिलना जुलना, प्यार करना, उनसे बातचीत करना अच्छा लगता है, ठीक है। ये उसका <coughs> ये उसका क्या है, नाउन है। फोब मतलब नफरत करना लोगों से, the one who does not like people, उसे ज़्यादा लोग पसंद नहीं है, मतलब ऐसा इंसान जिसे ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना, उनसे बातचीत करना, उनके आसपास रहना ज़्यादा पसंद नहीं है। ऐसे होते हैं ना लोग कि ज़्यादा लोगों से घुलना मिलना पसंद नहीं करते, उन्हें बस अपनी अपनी ज़िंदगी में मेरा काम मेरे से मतलब रहे, बस उससे ज़्यादा नहीं। ऐसे होते हैं ना लोग, उन्हें क्या बोलते हैं, डेमोफोब, ठीक है। हेट करना, इसका हेव नहीं, सॉरी, हेट करना, ठीक है। समझ में आया, ठीक है। अगला वर्ड है डेमोन्स्ट्रेशन। डेमोन्स्ट्रेशन किससे निकला है? डेमोन्स्ट्रेट मतलब कुछ शो करना, टू शो, शो करना, दिखावा करना, दिखाना, ठीक है, शो करना। डेमोगोग, डेमोगोग किससे बना है? डेमो प्लस अगोग से, जिसका अगॉग का मीनिंग होता है टू लीड, यानी कि लीडर, ठीक है। अगॉग का मीनिंग क्या होता है? लीड करना। सो, यानी कि हम डेमोगॉग से क्या बताना चाहते हैं, एक ऐसा लीडर, लीडर जैसे कि जो हमारे नेता होते हैं वो लीडर ही होते हैं, है ना। एक ऐसा लीडर जो आपसे फॉल्स प्रोमिसेस करे, फॉल्स क्लेम करे अपना काम निकलवाने के लिए, ठीक है। अल्टीमेटली रूल करने के लिए आपका इस्तेमाल करे, लोगों से फॉल्स प्रोमिसेस करे। A leader who false, who do false claim for his own selfishness. होते हैं ना हमारे नेता लोग, झूठे वादे करते हैं, झूठे प्रोमिसेस करते हैं, किस लिए? ताकि क्या हो सके, जीत सकें, वोट गेन कर सके। तो कोई ना कोई अपने खुद के सेल्फ इंटरेस्ट के लिए जब अगर कोई नेता या कोई लीडर गलत काम करे तो उसको क्या बोलते हैं, डेमोगोग। यूजुअली लोगों के साथ गलत काम करे, ठीक है, लोगों को झूठ बोले। पेंडेमोनियम मतलब होता है कि complete chaotic situation, complete chaotic situation. Chaotic मतलब बहुत ही हंगामे वाली, मतलब उथल पुथल सा हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, एकदम जैसे कि होता है ना, जैसे भीड़ भड़ाका समझ जाता है एक तरह से। मेला जब हो जाता है, मान लो मेले में कोई पता चल गया कि बॉम्ब है मेले में, तो किस तरह की सिचुएशन हो जाएगी, सब लोग इधर उधर जाएंगे, ये वो ये धक्का मुक्की ये सब सब कुछ होएगा, है ना। सो उस टाइप की सिचुएशन को हम क्या बोलेंगे, पेंड पेंडेमोनियम, ठीक है, हंगामा सा टाइप का, हंगामा सा टाइप का, जहाँ पे पता ही नहीं चल रहा क्या हो रहा है। चेओटिक भी यही सी, सेम सिचुएशन होती है, लेकिन इंटेंसिटी बढ़ा दी है, ठीक है। चेओटिक मतलब थोड़ा बहुत हंगामा बढ़ा है, और पेंडेमोनियम मतलब बहुत बड़े लेवल पे, ठीक है, एक विशाल लेवल पे हंगामा चल रहा है, समझ में नहीं आ रहा, उथल पुथल, एक बहुत ही बेकार सा माहौल बन गया, ठीक है, उसे बोलते हैं पेंडेमोनियम, ठीक है। ठीक है, आज की क्लास को ये ख़त्म करें, ठीक है। सो आई होप कि आज की क्लास आपको सब समझ में आई होगी, और thank you so much for giving me your time. Okay, चलो बाय।